हेलो दोस्तों, माहेश्वरी रसोई में आप सभी का स्वागत है।
आज मैं आपके साथ बहुत ही झटपट बनने वाला और बहुत ही टेस्टी मटर पुलाव की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। इसे आप चाहें तो दही के साथ सर्व कर सकते हैं, चाहें तो छोलों के साथ सर्व कर सकते हैं। ये रेसिपी अगर आपको अच्छी लगे तो प्लीज़
लाइक करें, फ्रेंड और फैमिली के साथ शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, जिससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए। और प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर करें।
मटर पनीर पुलाव बनाने के लिए मैंने लिए हैं ये एक कप चावल, जिसे मैंने आधा घंटे के लिए पानी में भिगो दिया था और अभी चावल अच्छे फूल के तैयार हो गए हैं। साथ ही मैंने लिया है एक कप पनीर। आप वज़न में देखेंगे तो ये 200 ग्राम पनीर है। इसी तरीके से मैंने ये हरी मटर ली है, ये भी 200 ग्राम है। थोड़े से लिए हैं काजू, दो तीन टेबल स्पून, इससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा हो जाएगा। साथ ही हमें ज़रूरत होगी दो तीन टेबल स्पून देसी घी की, नमक टेस्ट के हिसाब से, एक टीस्पून जीरा, थोड़े से लिए हैं खड़े मसाले, जिसमें कुछ आठ दस दाने मैंने काली मिर्च के, आठ दस लौंग और दो तीन पत्ते तेज पत्ते के लिए हैं। जितने चावल थे उससे जस्ट डबल पानी डालकर मैंने चावलों को भिगो दिया है। पुलाव बनाने के लिए हमें दूने पानी की ज़रूरत होती है। आप चाहें तो पुलाव को प्रेशर कुकर में बना सकते हैं, भगोने में बना सकते हैं। आज मैं आपके साथ कढ़ाई में पुलाव बनाने की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। सबसे पहले गैस ऑन करेंगे और उसके ऊपर मैंने एक कढ़ाई रख दी है। कढ़ाई के अंदर हमने ये जो घी लिया था, ये घी डाल देंगे। जैसे ही घी मेल्ट होता है, उसके अंदर हम ये काजू डाल देंगे और काजू को हल्का सा सेक लेंगे। और काजू सेकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता। और काजू को हमें घी में ही ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, क्योंकि काजू अपने ऑयल में भी सेकेंगे और वो बाद में ब्राउन हो जाएँगे। और बस जैसे ही काजू पे हल्का सा कलर आता है, हम इन्हें निकाल लेंगे। काजू निकालने के बाद इसी घी में हम ये जीरा डाल देंगे और जैसे ही जीरा अच्छे से क्रैकल करता है, उसके अंदर हम ये खड़े मसाले डाल देंगे और लो फ्लेम पर इन्हें हम करीब 30 से 40 सेकंड तक सेकेंगे। और जैसे ही मसाले अच्छे से चटकते हैं, उसके अंदर हम ये मटर डाल देंगे, नमक डाल देंगे। मटर डालने के कुछ सेकंड बाद ही हम इसमें ये कटा हुआ पनीर डाल देंगे। पनीर को मैंने बड़े बड़े क्यूब्स में काटा है, आप अपने मनपसंद शेप में काट सकते हैं। और बस इसी समय हम इसमें ये चावल डाल देंगे और इसके बाद पैन का ढक्कन लगा देंगे और हाई फ्लेम पर हम इसे दो से तीन मिनट तक पकने देंगे। पुलाव को दो मिनट तक मैंने हाई फ्लेम पर उबाल लिया है। बस इसके बाद हम इसमें से ये तेज पत्ता निकाल देंगे फ्लेम को एकदम लो कर देंगे और अब हम इसे पाँच मिनट तक ढककर इसी तरीके से पकने देंगे। और पाँच मिनट तक मैंने चावलों को एकदम लो फ्लेम पर पका लिया है और आप देख सकते हैं कि चावलों में पानी पूरी तरह एब्जॉर्ब कर लिया है। बस इसी समय हम इसमें ये काजू डाल देंगे। और जब चावलों में हल्का सा दाना रह जाए, यानी वो बहुत हल्का सा टाइट हो, बस उसी समय गैस का फ्लेम ऑफ़ कर दीजिए और चावलों को और दो मिनट तक इसी तरीके से पकने देंगे, जिससे चावल अपने ही दम में पक जाएगा और बहुत टेस्टी चावल हमारा तैयार होगा। और दो मिनट बाद ही हम पैन का ढक्कन हटा देंगे और चावलों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। चावलों में से खड़े मसालों की बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। मैंने चावलों में सिर्फ़ काजू का यूज़ किया है, क्योंकि मेरी बेटी को किशमिश पसंद नहीं है। अगर आपके यहाँ किशमिश पसंद है तो आप इसमें किशमिश भी डाल सकते हैं। आप चाहें तो इसे छोलों के साथ सर्व कर सकते हैं या फिर सिर्फ़ दही के साथ खा सकते हैं। ये दोनों के साथ ही खाने में बहुत टेस्टी लगता है। रेसिपी अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ अपना फीडबैक ज़रूर दें।
रेसिपी अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें, फ्रेंड और फैमिली के साथ शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें और प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। Thank you.